फिर से एक बार लेकर आ चुका हूँ top seven insane myths of Indian theft auto simulator game जिन्हें देखने के बाद आपका भी रिएक्शन मिस्टर बीन की तरह वीडियो में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है।
तो होगा।
तो अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना।
और हाँ ना।
अगर तुम्हें भी इस गेम का कोई भी मिथ पता है तो उसे कमेंट कर देना, मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर ज़रूर ट्राई करूँगा। बाकी अब बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
मित
नंबर वन, अगर आप शोरूम पर कोई भी बाइक परचेस करोगे और पीछे बाइक लेने जाओगे और बाइक के पास खड़े हुए इंसानों को गन से फायर करोगे तो उनको कुछ नहीं होगा। यहाँ पर मैं आ चुका हूँ कार शोरूम पे एंड अब फटाफट से साइकिल से नीचे उतरते हैं और चलते कार शोरूम के अंदर और किसी भी एक बाइक को परचेस कर।
तो होगा।
यहाँ पर तो काफ़ी सारी बाइक्स है, इनमें से कौन सी वाली बाइक को परचेस करूँ?
भाई करते हैं।
हाँ ये वाली मस्त लग रही है, इसे परचेस कर। यहाँ पर मैंने बाइक परचेस कर ली है एंड इसकी डिलीवरी लेने के लिए मुझे जाना पड़ेगा शोरूम के पीछे और वहाँ पर ही मुझे वो लोग, ये मैं आ चुका हूँ शोरूम के पीछे और ये रहे भाई वो सारे लोग जो कि मेरा स्वागत करते हैं जब भी मैं कोई कार या फिर बाइक लेता हूँ।
तो ये लेते हैं। और ये मिलेंगे। एंड में लिख
लिखा है कि इन सबके ऊपर गन से कितना भी फायर कर लो ये नहीं मरेंगे। तो चलो भाई ट्राई करके देखते हैं। और ये मैंने अपनी ए के फोर्टी सेवन निकाल ली।
एंड तू है मगर क्यों?
भाई मेरा सबसे पहला टारगेट तेरे ऊपर तो मैं गोलियों की बरसात कर दूँगा। एंड वेट सेकंड भाई इसको तो कुछ नहीं हो रहा है।
भाई इसको
क्या इन पांचों एनपीसी को कुछ नहीं हो रहा है? भाई यहाँ पर मेरी सारी गोलियाँ खत्म हो गई लेकिन इनको कुछ नहीं भाई आता माजी सटकली।
नहीं हुआ।
अब तो सीधा अपनी आरपीजी निकालते हैं एंड इन सारे एनपीसी को उड़ा मज़ा आएगा ना बीड़ू।
अभी देते हैं।
ये लो ये लो। एंड भाई इनको तो आरपीजी से भी घंटा फ़र्क नहीं पड़ रहा है। अबे नहीं यार, मैंने इन एनपीसी के चक्कर में अपनी ही बाइक को उड़ा दिया और यहाँ पर मेरे ऊपर दो स्टार भी लग गए। ये क्यों लगे ये मुझे पता नहीं, बाकी ये मैं तो है कंफर्म। मिथ नंबर टू, अगर आप अपनी गन को फायर करके स्विच करोगे दो से तीन बार तो होगा मैजिक।
अच्छा जी।
भाई ऐसा क्या मैजिक हो जाएगा गन को स्विच करके? तो चलो भाई ट्राई करके देखते हैं। तो फटाफट से यहाँ पर अपनी ए के फोर्टी सेवन निकाल। अब हमें गन से फायर करते वक्त गन को स्विच कर देना है, ऐसा मिथ में लिखा था।
एंड करते हैं।
तो चलो भाई एक बार ट्राई करके देख। ये मैंने गन से फायरिंग स्टार्ट कर दी और अब मुझे गन को स्विच कर देना है और ये मैंने गन को स्विच कर भाई यहाँ पर तो कुछ हुआ ही नहीं।
और के लेते हैं। लेकिन दिया।
वेट एक बार फिर से ट्राई करते हैं। मिथ में लिखा था कि दो तीन बार ट्राई करोगे फिर ही होगा।
और शायद होगा।
इस बार हो गया। हाँ इस बार हो गया। एंड ये क्या हो गया भाई ए के फोर्टी सेवन के तो ए के फोर्टी सेवन में से एक अलग ही लेवल की येलो कलर की लाइट निकल रही है और ये चीज़ तब बहुत काम आएगी जब गेम के अंदर नाइट मोड आ जाएगा।
यहाँ पर साथ। तब ये ग्लिच
एक लैम्प की तरह काम करेगा जो कि देखने में काफ़ी मस्त। क्या तुम्हें भी लगता है कि इस गेम के अंदर नाइट मोड ऐड होना चाहिए?
बाकी लगेगा।
यस या फिर नो कमेंट कर देना। बाकी ये मैं तो है कंफर्म। मिथ नंबर थ्री, अगर आप गेमिंग पीसी के पास जाकर जंप करोगे तो फिर बूम मैजिक। ये रहा सामने मेरा गेमिंग पीसी और भाई ये बहुत महँगा है और तुम मुझे इसके ऊपर जंप करने के लिए बोल रहे हो ये कहीं टूट फूट गया ना भाई तो मेरा खर्चा बढ़ जाएगा।
तो होगा। इसके चक्कर में
भाई मैं ना कर रहा जंप। अच्छा भाई कर रहा हूँ कर रहा हूँ। और ये मैंने लगा दी गेमिंग पीसी के ऊपर जंप और भाई ये मैं कहाँ पे अटक गया दीवार? भाई यहाँ से तो मैं निकल ही नहीं पा रहा हूँ।
एंड में
इस दीवार के अंदर मैं पूरा का पूरा यहाँ पर ये कैसे हाथ पैर हिला रहा है भाई?
और अटक चुका हूँ।
लाइक किसने इसके हाथ से टॉफी छीन ली हो और अब ये रो रहा है, सेम ऐसा ही लग रहा है।
एंड अगर तुम
यहाँ पर जॉयस्टिक को थोड़ा राइट लेफ़्ट करोगे तो तुम यहाँ से बाहर निकल जाओ।
वैसे ये मिथ
तो मज़ेदार तो था भाई, बाकी ये मैं तो था confirm. Myth number four, Indian theft auto simulator में कोई लड़की नहीं है।
भाई की बात तो सही है, इस गेम के अंदर आपको एक भी लड़की एनपीसी देखने को नहीं मिलेगी। चाहो तो मैं आपको इस गेम के सारे एनपीसी स्पॉन करके दिखा पर मैंने गेम के सारे एनपीसी को स्पॉन कर लिया है एंड दिख रही है तुम्हें यहाँ पर कोई लड़की।
तो यहाँ देता हूँ।
सारे के सारे यहाँ पर तुम्हें लड़के एनपीसी देखने को मिल जाएँगे और मुझे लगता है भाई गेम के अंदर एक दो लड़कियाँ एनपीसी होनी चाहिए।
ए रहा नहीं जाता।
अब ये तो गेम डेवलपर के हाथ में है, देखते हैं आगे जाकर वो गर्ल एनपीसीज ऐड करते हैं या फिर नहीं गेम के अंदर। बाकी ये मिथ होता है कंफर्म। मिथ नंबर फाइव, साइकिल वाले एनपीसी पर आरपीजी से मारो फिर देखना मैजिक।
भाई
यार कब से इस साइकिल वाले एनपीसी को ढूंढ रहा था, अब जाकर ये साइकिल वाला एनपीसी फटाफट से बाइक के ऊपर से नीचे उतरते हैं और निकालते हैं अपनी आरपीजी और फायर करते हैं इसके ऊपर।
एंड अब मिला है। और ये ले बेटा।
और भाई क्या ही बड़ा धमाका हुआ है यहाँ पर। एंड भाई इसके साइकिल के साथ ये के साइकिल के तो सारे पार्ट्स अलग अलग ये एनपीसी साइकिल के साथ जमीन के अंदर क्यों घुस गई ये तो मैंने नोटिस ही नहीं किया।
इसके क्या हो गया? और हो गए। और भाई
मेरे ऊपर चार चार स्टार लग चुके हैं और भाई यहाँ पर कितनी सारी पुलिस आ चुकी है।
नहीं नहीं भाई है।
यहाँ से मुझे जल्दी भागना पड़ेगा। एक काम करता हूँ, इन पुलिस वालों की कार लेकर भाग जाता हूँ यहाँ से।
और ये कितने बुद्ध
बुद्धू पुलिस वाले भाई, इनकी कार लेकर मैं यहाँ से भाग रहा हूँ और ये कुछ कर भी नहीं पा रहे।
ओ शिट यार।
इन सबने तो मुझे अटका दिया, मैं इनको हल्के में ले रहा था, लेकिन फिर भी मेरे पास एक चांस है निकलने का और ये मैं निकल गया। बाकी वो मिथ एकदम कंफर्म है। पिछले वाले मिथ की तरह मेरे पास भी एक मिथ है, अगर आप बाइक वाले एनपीसी के ऊपर आरपीजी से फायर करोगे हाल सेम टू सेम साइकिल वाले एनपीसी की तरह हो जाएगा और ये भी बाइक के साथ अंदर घुस जाएगा।
और इसका भी
तो ये मेरा वाला मिथ भी कंफर्म है। Myth number six, Indian theft auto में अगर आप किसी भी वेपन को बहुत ही ज्यादा यूज करोगे तो फिर उसकी एमओ खत्म हो जाएगी।
तो यहाँ जाएगी।
पर सामने मैंने तीन चार एनपीसी को स्पॉन कर लिया है एंड इनके ऊपर ही मैं सारे वेपन्स को ट्राई करने वाला हूँ।
तो हमारी सब
सबसे पहली गन है ए के फोर्टी सेवन और ये मैंने एनपीसी के ऊपर ए के फोर्टी सेवन से फायरिंग स्टार्ट कर दी।
और भाई
ये एनपीसी तो कुछ ही गोलियों में मर गया। एंड अब इसके साइड वाले एनपीसी के ऊपर फायर करते हैं और भाई ये तो बहुत तेजी से भाग रहा है। और ये देखो भाई यहाँ पर हमारी ए के फोर्टी सेवन की गोलियां खत्म हो गई।
तो हाँ भाई
ए के फोर्टी सेवन को अगर तुम बहुत ज्यादा यूज करोगे तो उसकी एमओ खत्म हो जाएगी।
एंड अब जाएगी।
गन को ट्राई करें, चलो यहाँ पर आरपीजी को ट्राई करते हैं।
एंड अब देखते हैं
भाई आरपीजी की कितनी गोलियां वेस्ट करने के बाद इसकी एमओ खत्म होती है।
भाई यहाँ है।
पर मैंने आरपीजी की एक ही गोली वेस्ट की और ये रिलोड पर आ गई। भाई इसका तो अलग ही सिस्टम है, वेपन भी तो खतरनाक है, इसके एक ही गोली में तबाही हो जाती है।
वैसे ये वेपन
आई थिंक इसीलिए इसको ज्यादा गोलियों की जरूरत नहीं। बात करें पिस्तौल की तो इसकी भी पांच छह गोलियां वेस्ट करने के बाद ये रिलोड पर आ जाती है।
एंड नहीं है। और ये फीचर है।
फीचर मुझे इस गेम का काफी ऑसम लगा क्योंकि ये फीचर इस गेम को काफी रियलिस्टिक बना देता है। बाकी ये मिथ होता है कंफर्म। तो ये कोई मिथ नहीं है। इन भाई ने पूछा है कि क्या भाई हमारे गेम के अंदर रेलवे स्टेशन है, अगर है तो प्लीज उसकी लोकेशन बता। मैंने सोचा इन भाई के साथ आप सभी को भी बता दो कि हमारे गेम के अंदर फिलहाल कोई भी रेलवे स्टेशन नहीं है, लेकिन अगर तुम्हें गेम के अंदर सच में रेलवे स्टेशन को ऐड करवाना है तो तुम्हें ज्यादा कुछ नहीं करना है, काम करना है हैशटैग ऐड रेलवे स्टेशन या फिर हैशटैग ऐड ट्रेन स्टेशन, ये कमेंट कर देना है, बस तुम्हारा काम हमारी तरफ से इतना ही काम कर सकते हैं, बाकी का आगे का काम गेम डेवलपर का है।
तो दो। तुम्हें सिर्फ़ एक हम हो गया। तो यही है।
आज की वीडियो अगर पसंद आई होगी तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। बाकी मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।